नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel farming updates में। किसान भाइयों, सरसों की बिजाई का समय नज़दीक आ रहा है। हमारे बहुत से किसान भाइयों के मन में यह सवाल आ रहा होगा कि कौन सी वैरायटी लगाएँ जिससे अच्छी पैदावार मिल सके। आज की इस वीडियो में हम सरसों की अच्छी अच्छी वैरायटियों के बारे में बात करेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सभी वैरायटियों के हमने मेन मेन पॉइंट इस वीडियो में नोट किए हैं, जैसे कि बिजाई का समय, कौन सी वैरायटी के लिए बिजाई का सही समय है, वह मिट्टी पानी कैसा हो। साथ ही हम मिट्टी के हिसाब से कौन सी वैरायटी का प्रयोग करना है, उसी के साथ साथ कौन सी वैरायटी कितनी पैदावार देगी, वह उसके पकने का सही समय क्या है, उसी के साथ साथ पौधे की ऊंचाई के बारे में भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों, हम जिस भी वैरायटी के बारे में आपको बताते हैं तो वहाँ पर आपको एक बात ज़रूर बताई जाती है कि कौन सी वैरायटी बेहतर निकल रही है। आप जिस भी नई वैरायटी के बारे में सुनते हैं, उस वैरायटी को आप अपने पूरे खेत में न लगा करके कुछ हिस्से में लगाकर उसका रिजल्ट देख सकते हैं। अगर वह अच्छी पैदावार देती है तो हम अगले साल उस वैरायटी को पूरे खेत में लगा सकते हैं। ये बात आप ज़रूर ध्यान रखें। हम जिन वैरायटियों के बारे में बात करते हैं, यह सफ़ेद रतवा व सफ़ेद फफूंदी के प्रति सहनशील हैं। अगर हम बात करें पाइनर की पैंतालीस एस छियालीस के बारे में, तो यह बहुत मानी हुई वैरायटी है, वह किसानों की पहली पसंद है। इसका प्रयोग हम भारी व काली मिट्टी में कर सकते हैं। अगर बात करें इसकी बिजाई का सही समय की, तो यह अगेती वैरायटी है। सितंबर के आखिरी सप्ताह में इसकी बिजाई हम शुरू कर सकते हैं। अगर बात करें इसकी हाइट की, तो यह छः फीट के लगभग इसकी हाइट जाती है। यह वैरायटी 125 से लेकर 130 दिन के अंदर पककर कटाई के लिए तैयार हो जाती है। अगर औसतन उत्पादन की बात करें तो 12 से लेकर 15 क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से इसका उत्पादन होता है। अगर तेल की मात्रा की बात करें तो इसमें बयालीस प्रतिशत तक तेल की मात्रा होती है, जो कि काफ़ी अच्छी है। लेकिन इसमें हमें एक सावधानी और रखनी पड़ेगी, यह पकने के बाद इसकी कटाई जल्दी करनी पड़ेगी, क्योंकि इसके अंदर झड़ने की समस्या बहुत अधिक है। अगली हमारी वैरायटी है एडवांटा की ए डी वी चार सौ चौदह, जो भारी व काली मिट्टी के लिए सही वैरायटी है। इसकी बिजाई हम अगेती व टाइम पर भी कर सकते हैं।
120 से 130 दिन के अंदर यह पककर तैयार हो जाती है। वहीं अगर इसकी हाइट की बात करें तो पाँच फीट के लगभग इसकी हाइट है। वहीं बात करें इसके औसतन उत्पादन की तो 12 से लेकर 14 क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से इसका औसतन उत्पादन है। वहीं इसमें भी तेल की मात्रा 40 से 41 प्रतिशत है। बहुत से किसान पूछते हैं कि हमें ऐसी वैरायटी के बारे में बताएँ जिसकी हाइट थोड़ी कम हो, तो यह उन किसान भाइयों के लिए बहुत अच्छी वैरायटी है। वो किसान एडवांटा की ए डी वी चार सौ चौदह लगा सकते हैं। स्टार एग्रीसीड की स्टार दस पंद्रह वैरायटी आती है, जो हल्की से मध्यम ज़मीन के लिए बहुत अच्छी वैरायटी है। अगर हम बात करें इसकी बिजाई की तो 10 अक्टूबर के बाद अगर टाइम पर या अगेती भी इसकी बिजाई हम कर सकते हैं। यह 125 से 130 दिन के अंदर पककर तैयार हो जाते हैं। वहीं इसकी हाइट भी लगभग 6 फीट के आसपास है। औसतन उत्पादन इसका 12 से लेकर 14 क्विंटल प्रति एकड़ है। वहीं इसमें भी तेल की मात्रा 40 से लेकर 42 प्रतिशत है, जो कि काफ़ी अच्छी है। स्टार 10-15 वैरायटी का पौधा नीचे से झाड़ीनुमा होता है और इसमें एक और अच्छी बात है कि जो इसमें फूटा वो नीचे से ही शुरू हो जाता है। अगर आप स्टार एग्रीसीड की स्टार 10-15 वैरायटी के साथ जाते हैं, यह भी काफ़ी अच्छी वैरायटी है। अगली वैरायटी की बात करें तो बायर की बावन बाईस, जो कि बहुत अच्छी वैरायटी है। भारी काली मिट्टी में और जहां पर पानी अच्छा लगता है वहां आप इस वैरायटी को लगा सकते हैं। इसकी बुआई अगेती व मध्यम समय में कर सकते हैं। अगर बात करें इसकी हाइट की तो छः फीट के लगभग इसकी भी हाइट है। औसतन उत्पादन बारह से लेकर चौदह क्विंटल प्रति एकड़ है। वहीं तेल की मात्रा भी इसमें काफ़ी अच्छी है, चालीस से लेकर इकतालीस प्रतिशत तक इसमें तेल की मात्रा है। सही समय पर बिजाई करके इसकी और अधिक उत्पादन हम ले सकते हैं। अगर हम बात करें शक्तिवर्धक के एस वी जे एच चौरासी के बारे में तो यह मध्यम व हल्की मिट्टी में भी हम इसको लगा सकते हैं। इसकी बुआई सितंबर के आखिरी सप्ताह में कर सकते हैं। यह भी एक अगेती वैरायटी है। अगर हम बात करें इसकी हाइट के बारे में तो लगभग इसकी हाइट पाँच फीट के आसपास होती है। वहीं औसतन उत्पादन 12 से लेकर 14 क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से है। इसमें भी तेल की मात्रा 40 से लेकर 42 प्रतिशत तक होती है, जो कि काफ़ी अच्छी है। अगर हम बात करें श्री राम की सोलह छियासठ, जो कि बहुत अच्छी वैरायटी है। यह एक ऑलराउंडर वैरायटी भी है, क्योंकि हम इसे भारी, हल्की व मध्यम मिट्टी में भी लगा सकते हैं। अगर हम बात करें इसके बुआई का समय की तो हम इसे अगेती व पछेती भी लगा सकते हैं। अगर बात करें इसकी हाइट की तो छः फीट के लगभग इसकी भी हाइट है। औसतन उत्पादन बारह से लेकर चौदह क्विंटल प्रति एकड़ है। वहीं तेल की मात्रा भी इसमें काफ़ी अच्छी है, चालीस से लेकर इकतालीस प्रतिशत तक इसमें तेल की मात्रा है।
हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हिसार ने भी कुछ वैरायटियां निकाली हुई हैं जो कि बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही हैं। आर एच तीस, आर एच सात सौ पच्चीस व आर एच सात सौ उनचास, जो कि हाइब्रिड वैरायटी नहीं है। वहीं हम बात करें आर एच सात सौ उनचास के बारे में तो यह हल्की से भारी मिट्टी के लिए बहुत अच्छी वैरायटी है। आर एच तीस हल्की व मध्यम मिट्टी के लिए है, वहीं सात सौ पच्चीस ऑलराउंडर है। इसको हम हल्की, भारी व मध्यम मिट्टी में अगेती व पछेती वैरायटी लगा सकते हैं। इसकी डिमांड भी काफ़ी ज़्यादा देखी गई है। जो आर एच सात सौ पच्चीस है, वह एक सौ छत्तीस से लेकर एक सौ तिरतालीस दिन में पककर तैयार हो जाती है। वही औसतन उत्पादन 10 से लेकर 12 क्विंटल प्रति एकड़ है। वहीं तेल की मात्रा भी इसमें 40 प्रतिशत है। वहीं हम बात करें पीटी 303 की, यह वैरायटी उन किसानों के लिए है जो सरसों की पछेती बिजाई करते हैं। यह 90 से 100 दिन के अंदर पककर कटाई के लिए तैयार हो जाती है। बहुत से हमारे किसान भाई मौसम की वजह से व अन्य किसी कारण से बिजाई लेट करते हैं तो उनके लिए पीटी तीन सौ तीन बहुत ही अच्छी वैरायटी है। अगर हम बात करें इसके औसतन उत्पादन की तो आठ से नौ क्विंटल प्रति एकड़ इसका औसतन उत्पादन है। वहीं तेल की मात्रा इसमें भी चालीस प्रतिशत है। तो किसान भाइयों, अपनी जगह सभी वैरायटी सही है, हमें अपने हिसाब से वैरायटी का चुनाव करना पड़ेगा। मिट्टी, पानी और अगेती पछेती बुआई के हिसाब से हमें बीजों का चुनाव करें। अगर यह जानकारी अच्छी लगी हो तो दूसरे किसान भाइयों के साथ भी इसे शेयर ज़रूर करें। खेती बाड़ी से जुड़ी इसी प्रकार की सही जानकारी सही समय पर जानने के लिए फार्मिंग अपडेट्स यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद।